नमस्कार दोस्तों, shyam LCA GS class में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपको लोहा से संबंधित जितने भी जीके जीएस प्रश्न बनते हैं, जो जनरल कंपटीशन एग्जाम में पूछे जाते हैं, वो सभी प्रश्न बताऊंगा। ये वीडियो में आप अच्छे से बने रहेगा, ठीक है दोस्तों। तो मैं शुरू करता हूँ, आप लोग ध्यान से इसको देखिएगा, यहाँ से हर एग्जाम में क्वेश्चन आना तय रहता है, ठीक है दोस्तों। तो मैं शुरू करता हूँ। देखिए लोहा से संबंधित प्रश्न बताएंगे। देखिए लोहा का संकेत क्या होता है, ध्यान रखिएगा, एफ ई, जिसे फेरम भी कहते हैं, जिसे फेरम भी, लैटिन नाम, लोहा का लैटिन नाम क्या है, फेरम है। लेकिन यहाँ समझिएगा क्या कह रहा है कि देश का पहला लो इस, लो इस्पात कारखाना कहाँ स्थापित किया गया है, तो कुल्टी। कुल्टी है कहाँ, पश्चिम बंगाल में। कब किया गया, अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी में, ध्यान रखिएगा। और पूछेगा देश का पहला निजी लो इस्पात कारखाना कहाँ खोला गया, टिस्को, कहाँ है, झारखंड में। कब, उन्नीस सौ सात ईस्वी में, ध्यान रखिएगा। और हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन में पाए जाने वाला तत्व पूछे ना तो लोहा है, इस पर नजर रखिएगा। और लोहा क्या है, आघात वर्धनीय एवं तन होता है। लोहा क्या होता है, आघात वर्धनीय और तन होता है, ध्यान रखिएगा। तो लोहा क्या, डायरेक्ट आपको क्वेश्चन मिलेगा कि आघात वर्धनीय और तन कौन सा होता है, तो लोहा, ध्यान रखिएगा। लोहा को पीट कर, लोहा को पीट कर पतली चादर बनाई जा सकती है, सही है। तो किसको पीट कर एक पतली चादर बनाई जा सकती है, तो किसको, लोहा को, आप याद रखिएगा। लोहा पर जंग लगना, अगर लोहा पर जंग लगना पूछेगा कौन सा परिवर्तन है, तो रासायनिक परिवर्तन है। कौन सा परिवर्तन, रासायनिक परिवर्तन है। लेकिन मोमबत्ती का जलना भी कौन सा है, तो रासायनिक परिवर्तन है, ध्यान रखिएगा। अब यहाँ समझने योग्य बातें हैं, समझिएगा ये कि लोहा में जंग, अगर देखिए लोहा में अगर जंग लगता है तो क्या होता है, धात्विक गुण क्या होगा, कम हो जाएगा। धात्विक गुण क्या होगा, लोहा में अगर जंग लगेगा तो धात्विक गुण क्या होगा, कम हो जाएगा। बहुत बार एग्जाम में पूछा हुआ प्रश्न है दोस्तों, आप कंफ्यूज भी करेंगे। लेकिन जोहा में, लोहा में अगर जंग लगेंगे तो वजन क्या होगा, तो वजन अधिक हो जाएगा और धात्विक गुण क्या होगा, कम होगा। याद रखिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। पृथ्वी में चुंबकीय शक्ति होती है, किसकी उपस्थिति, पृथ्वी में चुंबकीय शक्ति होती है किसकी उपस्थिति के कारण, तो लोहा की उपस्थिति के कारण, ध्यान रखिएगा। और लोहा में जंग जो लगता है ना, वो किस, जैसे रंग उसका पूछता है तो कभी-कभी रंग पूछता है तो पूछेगा लाल भूरे रंग का होता है। लोहा में जो जंग होता है उसमें कौन कौन सा, कौन सा रंग दिखता है, तो लाल भू-, लाल भूरे रंग होता है, याद रखिएगा। लोहा के संछा, लोहा संक्षारण का एक गंभीर समस्या पूछेगा, संक्षारण का एक गंभीर समस्या क्या है? तो लोहा है, ध्यान रखिएगा। आयरन वायु की उपस्थिति में जलने पर किसका निर्माण करता है? आयरन या लोहा वायु के उपस्थिति में जलने पर किसका निर्माण करता है? तो किसका निर्माण करता है? तो F E two O three का, F E two O three का, ध्यान रखिएगा। फेरस सल्फेट के क्रिस्टल के एक अणु में जल में कितने अणु उपस्थित होते हैं? तो सात, F E S O four into seven H two O. तो कितने अणु? Ferrous sulphate F E S O four into seven H two O. तो फेरस सल्फेट के क्रिस्टल के एक अणु में ए, जल के कितने अणु उपस्थित होते हैं? तो सेवन एच टू ओ, ध्यान रखिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। ठीक है दोस्तों, तो ये सभी क्वेश्चन आप अच्छे से समझिएगा, आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। लेकिन ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा हुआ, भूलिएगा नहीं। लोहे में अगर जंग लगेगा तो धात्विक गुण कम हो जाएगा, वजन पूछे तो अधिक हो जाएगा। ठीक है, आपको लगेगा कम हो जाएगा, जंग लगेगा तो घटता है, नहीं ऐसा नहीं। तो लोहे में जंग लगेगा तो वजन क्या होगा? अधिक हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। बादाम की पहाड़ लो अयस्क की खान कहाँ है? बादाम की जो बादाम ये है, बादाम पहाड़ जो लो अयस्क के लिए प्रसिद्ध है, कहाँ है, किस राज्य में? तो उड़ीसा में, उड़ीसा में, ध्यान रखिएगा, महत्वपूर्ण क्वेश्चन। जंगरोधी इस्पात, देखिए यहाँ समझिएगा, जंगरोधी इस्पात जो होता है ना स्टेनलेस स्टील, इसमें किसका मिश्र धातु है? Carbon, nickel, chromium. जंगरोधी इस्पात में कार्बन, निकेल, क्रोमियम होता है, ध्यान रखिए। लेकिन यहाँ पे थोड़ा घुमा दे, पूछे कि स्टेनलेस स्टील किस कारण से जंगरोधी होता है, तो स्टेनलेस स्टील में किस कारण से जंगरोधी होता है, अगर ऐसा क्वेश्चन रहे तो क्रोमियम के कारण। किसके कारण? क्रोमियम के कारण। लेकिन यहाँ समझिएगा दोस्तों, क्या होता है कि कभी-कभी क्या होता है कि स्टेनलेस स्टील में यानी जंगरोधी हो, स्टील में सीधा पूछे जंगरोधी होता है किसके, अगर स्टील में अगर जंगरोधी तो किसके कारण होगा? तो क्रोमियम के कारण। अगर कभी-कभी क्रोमियम ऑप्शन में नहीं रहे, नहीं रहे तब आपको चुनने के लिए दे दे तो आप कार्बन सही लगाइएगा, ठीक, कार्बन आपको सही माना जाएगा। अगर ऑप्शन में क्रोमियम नहीं रहे तब, अन्यथा नहीं। समझ में आया ना दोस्तों? तो पूछेगा स्टेनलेस, स्टेनलेस स्टील में किस कारण से जंगरोधी होता है, तो क्रोमियम के कारण। क्रोमियम ऑप्शन में है तो कार्बन नहीं, बाप रहेगा तो बेटा नहीं, बेटा रहे, अगर बाप की अनुपस्थिति में बेटा को लिखते हैं, ठीक है, तो ये समझिएगा। तो ये क्रोमियम बाप और बेटा कार्बन, ये एग्जाम्पल क्वेश्चन के जरिए है, समझिएगा। तो स्टील को अगर जंगरोधी बनाएंगे तो किसका प्रयोग? क्रोमियम। अगर क्रोमियम ऑप्शन में नहीं है तो कार्बन सही माना जाएगा। लेकिन थोड़ा घुमा दे स्टील को, तो स्टील को जंगरोधी बनाने के लिए ना, लेकिन स्टील को अगर कठोर बनाने के लिए प्रयोग करें तो कठोर बनाने के लिए क्या होगा? कार्बन होगा। स्टील को कठोर बनाने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? कार्बन। अगर कार्बन ऑप्शन में नहीं रहे तो क्रोमियम। तो स्टील को कठोर कौन बनाएगा? कार्बन। और स्टील को जंगरोधी कौन बनाएगा?
समझिएगा, स्टील को अगर जंगरोधी पूछे तो क्रोमियम है, स्टील को कठोर पूछे तो कार्बन। अगर कार्बन ऑप्शन में नहीं रहे तो स्टील को कठोर बनाने कार्बन नहीं रहे तो क्रोमियम सही माना जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो ये सब देखिए, ये सब क्वेश्चन आप अगर ज़्यादा दिन तक प्रैक्टिस करेंगे, तैयारी करेंगे, तब आपको ये सब बाद में फील होता है। जब पढ़ते रहेंगे एग्जाम उस टाइम नहीं, बाद में इस पता चलता है। इसलिए ये सभी क्वेश्चन एक्सपीरियंस से आता है। ठीक है दोस्तों, तो इसको नज़र रखिएगा। अब क्या कर रहा है, धातु ऑक्साइड बनाने के लिए किसके भाप के साथ अभिक्रिया करती है? तो आयरन के साथ। धातु ऑक्साइड बनाने के लिए किसके भाप के साथ अभिक्रिया करती है? तो आयरन के साथ। ठीक है, समझिएगा। और जब लोहे की जब लोहे की फाइलिंग में एच सी एल मिलाया जाता है, जब लोहे की फाइलिंग में एच सी एल मिला, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, जब लोहे की फाइलिंग में एच सी एल मिलाया जाता है तब क्या होता है? हाइड्रोजन गैस और लोह क्लोराइड तैयार होता है। क्या होता है? हाइड्रोजन गैस और लोह क्लोराइड तैयार होता है। तो दोस्तों ये सभी क्वेश्चन लोहा से संबंधित था, वो मैंने आपको बता दिया। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आवे तो आप लाइक कर देना और शेयर भी कर देना। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए। और दोस्तों एक क्वेश्चन का जवाब आप लोग कमेंट में दीजिएगा कि लोहा का एस कौन कौन सा है, इसका जवाब आप लोग कमेंट सेक्शन में दीजिएगा। ठीक है दोस्तों, तो फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।